भारतवर्ष में नित्य पर्व त्यौहार मनाए जाने का प्रचलन है। माह में दो बार एकादशी व्रत आता है तो अन्य दिन हिंदू धर्म के मुख्य पर्व नागपंचमी और रक्षाबंधन जैसे बड़े त्यौहार आते हैं। इसी में से एक है गोगा नवमी, जिसे गूगा नवमी के नाम से भी जाना जाता है। वह गोगा देव नाग भगवान की पूजा करने के लिए समर्पित है। गोगा नवमी भाद्रपद के हिंदू महीने में कृष्ण पक्ष चंद्रमा के अंधेरे पखवाड़े की नवमी तिथि यानी नौवें दिन पर मनाया जाता है। पश्चिमी कैलेंडर के अनुसार यह त्यौहार अगस्त या सितंबर में आता है। साल 2021 में गोगा नवमी 31 अगस्त मंगलवार को मनाया जाएगा। हिंदू परंपराओं में गोगा देव जी को जाहरवीर गोगा के नाम से भी संबोधित किया जाता है। मध्य प्रदेश के मालवा प्रांत के एक लोकप्रिय लोक देवता हैं, जिसे भारत के उत्तरी राज्यों, विशेष रूप से उत्तर प्रदेश, राजस्थान और पंजाब में पूरी श्रद्धा के साथ पूजा जाता है। यह व्यापक धारणा है कि वे भाद्रपद कृष्ण पक्ष की नवमी को प्रकट हुए थे और इसीलिए हिंदू भक्तों ने उन्हें यह दिन समर्पित किया। गोगा नवमी भारत के उत्तरी क्षेत्रों में बेहद धूमधाम और उत्साह के साथ मनाई जाती है। राजस्थान, मध्य प्रदेश में गोगा नवमी पर भव्य मेले लगते हैं और उत्सव तीन दिनों तक चलता है। गोगा नवमी कैसे मनाई जाती है? गोगा नवमी पर भक्त गोगा जी की मूर्ति का पूजन करते हैं। चित्रों में वह नीले रंग के घोड़े की सवारी करते हुए दिखाई देते हैं और पीले और नीले झंडे भी रखते हैं। कुछ क्षेत्रों में भगवान गोगा की पूजा का अनुष्ठान श्रावण पूर्णिमा यानी रक्षाबंधन के दिन से शुरू होता है और नौ दिनों तक अर्थात नवमी तक जारी रहता है। इस कारण इसे गोगा नवमी के नाम से भी जाना जाता है। नवमी के अवसर पर भक्तों के बीच चावल और चपाती को प्रसाद के रूप में वितरित किया जाता है। गोगा देव जी के मंदिरों में इस दिन विभिन्न पूजा और जुलूस आयोजित किए जाते हैं। गोगा नवमी पर हिंदू भक्त किसी भी चोट या नुकसान के सुरक्षा के आश्वासन के रूप में भगवान गोगा को राखी या रक्षा स्रोत मानते हैं। इसके अलावा गोगा नवमी के दौरान उत्तरी और उत्तर पश्चिमी भारत के ग्रामीण क्षेत्रों में विभिन्न स्थानों पर मेलों का आयोजन किया जाता है। सभी मेलों के बीच हिमाचल प्रदेश के जिला हमीरपुर में गोगा नवमी मेला सबसे बड़ा और सबसे लोकप्रिय है। गोगा नवमी का महत्व। गोगा नवमी गोगा जी के सम्मान में मनाए जाने वाले महत्वपूर्ण हिंदू त्योहारों में से एक है। इतिहासकारों की माने तो गोगा देव शक्तिशाली राजपूत राजकुमार थे, जिनके पास विषैले सांपों को नियंत्रित करने के लिए अलौकिक शक्तियां हैं। उनकी कहानियों के विभिन्न संस्करण हैं जो इस दिन को अनुष्ठानों के एक भाग के रूप में सुनाया जाता है। कुछ कहानियों में उनके दिव्य जन्म, उनके विवाह, पारिवारिक जीवन, युद्धों, उनके सर्प काटने की अविश्वसनीय कला और पृथ्वी से उनके गायब होने का वर्णन है। हिंदुओं का मानना है कि इस दिन उनकी पूजा करने से सांप और अन्य बुराइयों से उनकी रक्षा होगी। इसके अलावा एक प्रचलित धारणा यह भी है कि भगवान गोगा बच्चों को हर नुकसान से बचाते हैं, इसीलिए विवाहित महिलाएं गोगा नवमी पर पूजा करती हैं और अपने बच्चों की सलामती और खुशहाली के लिए उनसे प्रार्थना करती हैं। कुछ निसंतान विवाहित महिलाएं भी इस दिन प्रार्थना करती कि उन्हें संतान। धन्यवाद।